दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं Edu BAGICHA। लास्ट क्लास में हम लोगों ने Digestive system के दोनों पार्ट को कवर किया था, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। अभी हम लोग Respiratory system यानी कि श्वसन तंत्र के बारे में समझेंगे। यह है जिसमें हम oxygen को अंदर लेते हैं और carbon dioxide को बाहर छोड़ते हैं। ये oxygen का अंदर लेना और carbon dioxide का बाहर छोड़ना, इसी सम्मिलित प्रक्रिया को हम लोग श्वसन कहेंगे। और इसमें भाग लेने वाले जितने सारे ऑर्गन हैं, अंग हैं, इस सबको सम्मिलित रूप से श्वसन तंत्र कहेंगे। तो चलिए, यह बात oxygen की हो रही है तो दुनिया की कोई भी अभिक्रिया, अगर उसमें कोई भी रिएक्शन हो, अगर उसमें oxygen मौजूद हो, प्रेजेंट हो, तो वह ऑक्सीकरण होता है, यानी ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है। तो इस आधार पे श्वसन तंत्र भी हमारा ऑक्सीकरण प्रक्रिया है। चलिए, ये ऊष्मा और ऊर्जा हमको देता है। तो ऊष्मा और ऊर्जा कैसे देता है? जब हम लोग सांस लेते हैं तो सांस लेने के साथ साथ बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन भी चलता है, जिसके चलते ब्लड सर्कुलेशन के चलते हमारा बॉडी गर्म रहता है, यानी कि ये हमारे इंटरनल बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़रूरी है। किसी मृत व्यक्ति को आप लोग दे, देखे होंगे तो उनका बॉडी ठंडा पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि ना ही उसमें सांस लेने की क्रिया हो रही है, ना ही उसमें ब्लड सर्कुलेशन की क्रिया हो रही है, इसीलिए। चलिए, यह एक अपचाई प्रोसेस है। अपचाई कहने का मतलब है, इंग्लिश में इसको कैटाबोलिक कहेंगे। कैटाबोलिक और एनाबोलिक दो तरह की क्रिया होती है। इसको हम लोग बस समझने के लिए ऐसे रिलेट करते हैं कि देखिए, कैटाबोलिक का मतलब काट देना, यानी किसी बड़े चीज़ों को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देना कैटाबोलिक कहलाता है। वैसे ही हमारा जब सांस हम लोग लेते हैं तो इसमें Nitrogen, oxygen, carbon dioxide, बहुत सारे गैसेस इसमें हम लोग लेते हैं, इवन डस्ट पार्टिकल भी। तो उस सब में सिर्फ oxygen को लेकर बाकी सभी को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटकर हटा दिया जाता है, यानी कि ये एक कैटाबोलिक प्रोसेस है। चलिए अब देखते हैं कि बहुत सारे जीवों में, इस प्रकृति में बहुत सारे लिविंग थिंग्स हैं, अलग-अलग प्रजाति के लिविंग थिंग्स हैं, और सारे लिविंग थिंग्स के जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन हैं अलग-अलग होते हैं। तो आइए उसको हम समझ लेते हैं कि कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म में किस तरह के रेस्पिरेटरी ऑर्गन मौजूद होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम स्तनधारी की बात करें, जिसमें ह्यूमन बीइंग आते हैं, यानी कि ये मैमल्स की बात अगर हम करें तो इसमें हमारा नाक जो है और मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, यह एक सिर्फ रास्ता है सांस का जाने का। अगर नाक ऐसे बंद कर दे तो मुंह से सांस ले सकते हैं, मुंह, मुंह बंद कर दे तो नाक से सांस ले सकते हैं। तो ये कहना बिल्कुल अनुचित होगा कि नाक हमारा रेस्पिरेटरी ऑर्गन है, नहीं। जब मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन की बात की जाए तो ये फेफड़ा है, Lungs है, यही खींचता है।
करके सांस यहीं खींचता है। ये तो रास्ते हो गए सिर्फ। तो स्तनधारी में बात करें तो ये हमारा Lungs हो गया। चलिए इंसेक्ट की बात करें या कीट पतंगों की बात की जाए तो उसमें ट्रैकिया होती है जिसको श्वास नली कहते हैं। ट्रैकिया से कीट पतंग अपना सांस लेते हैं। अब इक्वेटिक एनिमल्स की अगर बात की जाए, जलीय जीव की, तो जलीय जीव गिल्स से सांस लेते हैं। आप लोग बहुत पहले से जानते होंगे कि मछलियाँ गलफड़ों से सांस लेती है, ठीक है। तो इसलिए ये एक्वेटिक एनिमल है, गिल से सांस लेते हैं, जिसको हिंदी में क्लोम कहेंगे और उर्दू भाषा में और बहुत ही प्रचलित नाम है गलफड़, जिसको हम लोग गलफड़ा कहते कहते समझ में आ जाता है कि गलफड़ क्या है, ठीक है। बात करें मेढक की, तो ये मेढक बहुत मल्टी टैलेंटेड है, इसमें सारे तरह के गुण पाए जाते हैं। अगर ये मेढक ज़मीन पे होता है, मेढक ज़मीन के अंदर भी होता है और मेढक पानी में भी होता है, तीन तरह की तीन जगह पे रहेंगे। अब देखते हैं जब मेढक ज़मीन पर होता है, ऑन लैंड, तो ऑन लैंड जब होता है तो वो फेफड़ा से सांस लेता है। वही मेढक ज़मीन के अंदर होता है, आप लोग देखे होंगे इवन बरसात के दिनों में एक बहुत बड़ा बड़ा मेढक निकलता है जो कि हाइबरनेट हुए होते हैं ज़मीन के अंदर। तो बड़े मेढक जब निकलते हैं तो उनका कलर जो है येलो कलर का दिखता है। तो येलोइश कलर पे वो जब आते हैं तो क्यों हो जाते हैं येलो कलर के? क्योंकि उनको सनलाइट नहीं मिला होता है। एक लंबे समय से जब सनलाइट की अनुपस्थिति में कोई भी चीज़ रखा जाएगा तो उसमें येलो इस कलर आ ही जाएगा, ठीक है। तो ये ज़मीन के अंदर रहने के चलते ये इनका रंग पीला हो जाता है, लेकिन जब यहाँ के एटमॉस्फेयर में कुछ दिन रह जाते हैं तो वो अपने वास्तविक रंग में आ जाते हैं। तो ज़मीन के अंदर वाली मेढक जो है स्किन से सांस लेता है, यानी अपनी त्वचा से, ये जो त्वचा है ना, त्वचा से सांस लेता है। अब जब वही मेढक टेडपोल अवस्था में रहता है, टेडपोल कहने का मतलब है मेढक के बच्चे को टेडपोल कहते हैं, यानी छोटा-छोटा बच्चा जो मछली जैसा दिखाई देता है, तो उस कंडीशन में वो कहाँ से सांस लेता है? तो उस कंडीशन में वो अपने गिल्स से, यही क्लोम जो है इसी से गिल्स से सांस लेता है, ठीक है। ये बात हम लोग समझ गए। अब देखते हैं कि ये ब्रीदिंग आखिर है क्या। ये ब्रीदिंग को हिंदी में कहेंगे श्वासोच्छ्वास। तो श्वासोच्छ्वास क्या है? तो सांस लेने और छोड़ने की सम्मिलित प्रक्रिया को श्वासोच्छ्वास कहेंगे। अब देखते हैं इसमें क्या-क्या हम लोग सांस लेते हैं। तो सांस लेना यानी इनहेलेशन या इंस्पायरेशन कहिए या इनहेलेशन कहिए, हिंदी में कहेंगे तो निश्वसन हो जाएगा। अगर छोड़ने की बात करें तो छोड़ने में एक्सपायरेशन या एक्सहेलेशन, नहीं देखें एग्जिट, एग्जिट करना यानी बाहर निकालना, उसी तरह एक्सपायरेशन या एक्सहेलेशन ये छोड़ना हो गया। हिंदी की बात करें तो निःश्वसन, यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ केवल निःश्वसन और इसी निःश्वसन में नी के बाद अगर विसर्ग लगा दें तो हो जाएगा निःश्वसन, इसका मतलब हो गया बाहर छोड़ना, जबकि निःश्वसन का मतलब हुआ अंदर लेना।
ध्यान रखना है। तो देखिए इसमें हम लोग Nitrogen लेते हैं 78%, oxygen लेते हैं 21% और carbon dioxide लेते हैं 0.03%। अब देखते हैं कि इसको छोड़ने की प्रोसेस में क्या हो रही है। यहाँ देखिए Nitrogen 78% लिए, Nitrogen 78% छोड़ दिए, कोई दिक्कत नहीं। oxygen 21% लिए, जबकि oxygen छोड़े मात्र 17%। यहाँ ध्यान दीजिएगा, हो गया घोटाला जी, यहाँ oxygen के साथ घोटाला हो गया। अब देखिए carbon dioxide देखें लिए 0.03%, इसको रिलीज कितना कर दिए 4%, तो यहाँ बढ़त हो गई। अब यही जो 4% का घटत और बढ़त हो रही है, इसके बारे में हम लोग को समझना है, आखिर ये क्या है, क्यों ये घट रहा है, क्यों ये बढ़ जा रहा है, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। तो देखिए समझेंगे ऐसे नहीं, इस पे सीबीआई जांच बैठेगी, सीबीआई अपना रिपोर्ट देगी, तब ये पता चलेगा कि हाँ ये क्यों घट गया, क्यों बढ़ गया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे Respiratory system में। ठीक है, बात करें हम लोग कि ये 4% जो oxygen की घट घट रही है oxygen, ये 4% की बात हम लोग इसमें करते हैं कि क्यों वो 4% घट गई और carbon dioxide क्यों 4% बढ़ गया। इससे पहले इस फिगर को श्वसन मार्ग क्या है। श्वसन मार्ग वायु जिस रास्ते से गमन करती है उस रास्ते को श्वसन मार्ग कहेंगे। अब वो श्वसन मार्ग में कौन-कौन से ऑर्गन आते हैं, जरा आइए देखते हैं। देखिए सबसे पहले नासा छिद्र, ये जो नसल पैसेज होता है ये सबसे पहला ऑर्गन है, नसल पैसेज है। फिर nasa kapat है, फिर ग्रसनी है जो कि यहाँ होता है, फिर Larynx, Larynx यानी स्वर तंत्र होता है, और इसी Larynx के बनावट के चलते सब में अलग-अलग तरह की बनावट होती है, जिससे कि सबकी आवाज़ जो है अलग-अलग तरह की होती है। और ये ग्रसनी स्वर तंत्र की ही बनावट के चलते लड़कों का वॉइस और लड़कियों के वॉइस में डिफरेंस होता है, जिससे कि लड़कियों की वॉइस काफ़ी सुरीली और पतली होती है और लड़कों का आवाज़ थोड़ा भारी होता है। It is made by nine cartilage. ये नौ तरह की उपास्थियों से मिलके बना होता है, नौ प्रकार की उपास्थि से मिला होता है, जो कि epiglottis के जस्ट नीचे होता है। Epiglottis हम लोग आगे समझेंगे क्या है। ये epiglottis ही इसकी मतलब एक सुरक्षा कवच कहिए, सुरक्षा कवच का काम करती है। फिर आगे आते हैं ट्रैकिया, जो श्वास नली है, जिसको अभी हम लोग पढ़े हैं कि कीट में कीट डायरेक्ट ट्रैकिया से ही सांस ले लेता है। फिर Bronchai है, फिर Broncheolis है, वायु कोष्टक यानी Alveoli है, फिर ब्लड और सेल में कैसे कैसे जाता है ये हम लोग समझते हैं। आइए फिगर में यहाँ देखिए, यही हमारा ये Nasal passage से जो अंदर आने वाली रास्ता है, यहाँ इसी को हम लोग ट्रैकिया बोलते हैं।
ट्रैकिया के जस्ट नीचे एक सी शेप में सी आकृति की देखिए इसमें कार्टिलेज का बना हुआ है ये, इसको हम लोग Bronchai बोलते हैं। ये सी शेप में एक्चुअली क्यों बना होता है, अगर मान लीजिए कि ये सी शेप में नहीं बना होता तब तो ये नली जो है आपस में चिपक जाती, आपस में जब चिपक जाती तो एयर आने में और जाने में प्रॉब्लम होता, इसलिए यहाँ पे एक सी शेप का एक बना दिया गया है प्रकृति के द्वारा। देखिए कितना अच्छा सब चीज़ सिस्टमेटिक ढंग से बना हुआ है, जो कि यहाँ पे इसको Bronchai बोलते हैं। ब्रोंकियाई का से आगे जब जाता है इस Lungs में, दोनों Lungs में एक ही तरह की है। अब इसमें जो है ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग Bronchiolis बोलते हैं, जो अभी ये ब्रोंकियोलस श्वसनिका है इसको बोलेंगे। अब ये Alveoli, Alveoli में ये पता चलेगा कि कैसे चार परसेंट की घटत और बढ़त हो रही है। Alveoli में यहाँ पे जब एयर आएगा तो यहाँ पे oxygen आएगा, एयर तो सब आएगा लेकिन oxygen इसमें आएगा। यहाँ पे प्रेजेंट होता है हीमोग्लोबिन। ये हीमोग्लोबिन क्या करता है, ब्लड में तो हीमोग्लोबिन होता ही है, तो ब्लड होता है, ब्लड में हीमोग्लोबिन होता है। ये हीमोग्लोबिन यहाँ पहुँचे हुए oxygen को लेकर और पूरे बॉडी में घूम जाता है, पूरे बॉडी के एक एक सेल के पास पहुँचा देता है। यहाँ जो हीमोग्लोबिन होता है वो टोटल इसमें oxygen जैसे आएगा, oxygen को पकड़ेगा और पूरे बॉडी में लेकर पहुंचा देगा उसको, और बॉडी के एक एक सेल तक पहुंचा देता है। वहीं सेल जो यह होता है, अब सेल में माइटोकॉन्ड्रिया पहुंचता है, रहता है, जिसको पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, ऊर्जा गृह बोला जाता है, कोशिका का ऊर्जा गृह माइटोकॉन्ड्रिया को बोला जाता है। तो ये सेल में जैसे oxygen पहुंचेगा, माइटोकॉन्ड्रिया तुरंत ये क्रेब्स साइकिल चलाएगा। क्रेब्स साइकिल एक हैंस क्रैब महोदय थे, तो उन्नीस सौ सैंतीस में इन्होंने इस चीज़ की खोज की थी, तो अपने ही नाम पे उनको क्रेब्स साइकिल बोला जाता है इस प्रोसेस को। इसको साइट्रिक एसिड साइकिल भी बोलते हैं या फिर इसको ट्राइकार्बोक्सिलिक साइकिल भी बोलते हैं। तीन तरह के नाम से जाना जाता है, लेकिन मोस्टली इनको क्रेब्स साइकिल ही जानते हैं, क्योंकि वो साइंटिस्ट के नाम पे है, मोस्टली साइंटिस्ट के नाम पे ही रहता है, इसलिए क्रेब्स चक्र। और क्रेब्स चक्र के फलस्वरूप ये प्रोसेस होता है, जैसे ग्लूकोज, फिर इसमें oxygen मिला, फिर carbon dioxide यहाँ से निकला, वाटर निकला, और सबसे मेन चीज़ छः सौ तिहत्तर किलो कैलोरी एनर्जी का फॉर्मेशन होता है। अब जरा देखिए, यहाँ ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे क्या निकला, सी ओ टू निकला। हमने सी ओ टू लिया था कितना, zero point zero three percent, छोड़ा था कितना, चार परसेंट। तो ये जो सी ओ टू निकल रहा है ये सारे सी ओ टू को वापस लेके आ, आके इसमें छोड़ देता है, जिसके चलते जब हम डायफ्राम नीचे से इसको धक्का देता है और सी ओ टू बाहर छोड़ देता है, ठीक है। तो वहीं सी ओ टू बढ़ जाता है और जो चार परसेंट oxygen की कमी हुई थी, ये चार परसेंट oxygen इसमें काम करता है। इस क्रेब्स चक्र को चलाने के लिए, क्रेब्स साइकिल को चलाने के लिए चार परसेंट oxygen की ज़रूरत होती है, जो कि यहाँ पे होता है। चलिए इतना समझ गए हम लोग, हो गया। अब देखिए ये जो डायफ्राम है, डायफ्राम हम लोग देख रहे हैं, ये जो Lungs है डायफ्राम पे ही टिका होता है। फेफड़े के पास उतना कैपेसिटी नहीं होती है कि वो सांस को छोड़े, लेने के लिए खींचने के लिए खींच लेगी, लेकिन छोड़ने के लिए ये डायफ्राम मदद करता है। डायफ्राम ये जो आप इस शेप में देख रहे हैं, ये पैरेलल शेप में आ जाएगा नीचे जब दबेगा तब, और फिर छोड़ने के लिए ऊपर उठेगा तो एक प्रेशर आएगा और उस प्रेशर से हम लोग एयर को छोड़ देते हैं, बाहर की तरफ छोड़ देते हैं, ठीक है। कभी-कभी आप लोग देखे होंगे कि चौक चौराहे पे जब कभी जाते होंगे तो किसी का एक्सीडेंट ऐसा होता है, ना उसका टूटा फूटा रहेगा, ना माथा फटा रहेगा, कुछ भी नहीं होता है, लेकिन वो इंसान मर जाता है। उस कंडीशन में क्या हुआ होता है, उसका ये डायफ्राम ही ब्रेक कर गया होता है। जब डायफ्राम ब्रेक कर जाएगा तो सांस लेने को ले लेगा, या फिर लिया है तो छोड़ नहीं पाएगा, या छोड़ा है तो फिर वापस ले नहीं पाएगा। उस कंडीशन में वो इंसान की मृत्यु हो जाती है। बात करें हम जब किसी प्रेग्नेंट औरत की बात की जाए तो डायफ्राम वहाँ भी नीचे नहीं आ पाएगा, क्योंकि इधर ओवरी होगा, ओवरी में बच्चा होगा। तो उस समय क्या होगा, ये उस समय जब उसका रीब केज जो होता है, यहाँ पे पसलिया जिसको बोलते हैं हम लोग, रीब केज फैलता है और सिकुड़ता है, तो उस कंडीशन में रीब केज करता है, डायफ्राम नहीं। ये बात ध्यान में रखने वाली बात है, ठीक है। क्रेब्स चक्र हम लोग समझ गए। हम एक बार में नॉर्मली कितना सांस लेते हैं इसके बारे में अगर बात किया जाए तो एक बार में 500 मिलीलीटर, 500 मिलीलीटर एयर एक बार में सांस में लिया जाता है। नॉर्मल सांस की बात बोल रहे हैं। लेकिन वहीं जब अधिकतम की बात आ गई, जब कभी चेस्ट फुलाना वगैरह होता है तो उस समय जब करके ऐसे जब कस के सांस लिया जाता है तो उस समय 6000 एम एल की बात होती है। 6000 एम एल सांस लिया जाता है हवा। 6000 एम एल का मतलब हो गया लगभग 6 लीटर, और 500 एम एल लिया जाता है नॉर्मल सांस में, जिसको हम लोग टाइडल वॉल्यूम भी कहेंगे। और ये टोटल Lungs कैपेसिटी कहा जाएगा 6000 एम एल को, ठीक है। अब बात करें हम oxygen सिलेंडर की। बहुत जगह oxygen सिलेंडर में लोग सांस लेते हैं, जैसे पर्वत पर्वतारोही जो लोग होते हैं, पर्वत पे चढ़ने वाले, तो वो लोग क्या करते हैं, इस oxygen में Nitrogen को मिला लेते हैं। oxygen में Nitrogen को मिक्स करके तब ये लोग अपने सिलेंडर में लेते हैं और सांस लेते हैं। गोताखोर की बात की जाए, जो समुद्र में गोताखोर जाते हैं किसी चीज़ को खोजने तो उस समय oxygen को Nitrogen में लाकर लेके जा, जा, जाया जाता है। लेकिन बात की जाए जब गहरी समुद्र की बात हो जाए, यानी 300 फीट से ज़्यादा गहरा में जाना हो, तो वहीं गोताखोर oxygen के साथ यहाँ हीलियम मिलाकर जाएगा, हीलियम मिलाकर जाता है। बात करें आईसीयू की, जब जिसको इंटेंसिव केयर यूनिट कहा जाता है, तो इसमें दो तरह के लोग होते हैं। एक जो नॉर्मल आईसीयू में जाता है, जिसको बस oxygen मास्क पहना दिया जाता है, उसका फेफड़ा जो है हवा को खींच लेता है, तो उस कंडीशन में oxygen के साथ हाइड्रोजन मिक्स किया जाता है। आईसीयू में ही एक और कंडीशन होता है वेंटिलेटर। वेंटिलेटर में वैसे मरीज पहुंच जाते हैं जब उनका Lungs जो है एयर को खींचने का कैपेसिटी नहीं रखता है, तो उस समय क्या किया जाता है कि वेंटिलेटर में गए हुए पेशेंट को नाक के द्वारा पाइप डाल दिया जाता है जो कि उसके Lungs तक पहुंचता है और तब वो सांस लेता है। यानी वेरी क्रिटिकल कंडीशन होती है वहाँ पे, वहाँ से बच के आना यानी कि बहुत ही लकी होना होता है। चलिए अब बात करें एक मिनट में, तो प्रति मिनट में मिनिमम हम लोग सोलह बार सांस लेते हैं। ये बच्चों में डिफरेंट होगा, बच्चे बहुत ज़्यादा सांस, मतलब सोलह से ज़्यादा सांस लेते हैं। चलिए क्वेश्चन हम लोग ऐसे भी समझते हैं कि हमें हिचकी कैसे आ जाती है, हिचकी आ जाना या फिर कभी-कभी खाते समय सरक जाता है, वो कैसे होता है। तो देखिए ये जो नली है, इस नली को दो भाग में बांटा गया है। एक आ जाता है जहाँ फूड आएगा, मान लो, मान लीजिए ये फूड हो गया, ये फूड का पार्ट हो गया, एक इधर आ गया जो एयर का पार्ट होता है, ठीक है। यहीं पे होता है epiglottis, यही epiglottis है, नाम है epiglottis. ये epiglottis आखिर करता क्या है? ये अपने से काम नहीं करता है, इस इसको जो है बैलेंस करता है माइंड। माइंड इसको बैलेंस करता है, माइंड इसको ऑर्डर देता है कि तुम लेफ्ट चले जाओ या फिर राइट चले जाओ। लेकिन हम लोग गांव में ज़्यादातर सुनते हैं कि खाते खाते अगर हिचकी आ जाए या फिर सरक जाए तो लोग कहता है कि कोई तुम्हें याद कर रहा है। वैसी बात नहीं होती है, कोई हमें याद नहीं करता है, हम किसी को याद कर रहे होते हैं। देखिए समझते हैं कैसे। Epiglottis तो माइंड के जो निर्देश मिलता है उसके हिसाब से काम करता है। मान लीजिए आप खाना खाने बैठे हुए हो, आपका दिमाग कहीं और सोच रहा है। जैसे मान लीजिए कि दोस्त की बारात गई है, उस बारात में आप किसी कारणवश नहीं जा सकें, अब घर में बैठे हैं खाना खाने, अब सोच रहे हैं कि वो वहाँ रहते तो अरे क्या बात था, वहाँ रहते तो, तो हम बहुत ही अच्छा तरह से एकदम डांस करते या कुछ भी। दिमाग आपका वहाँ बिजी है, ऐसे खाना खा रहे हैं। Epiglottis को पता ही नहीं है कि इसको घूमना किधर है, दिमाग इसको डायरेक्ट करेगा तब ना, उसको डायरेक्शन वो दे ही नहीं रहा है, वो खुद बिजी है। तब ये epiglottis कभी इधर घुस जाएगा, कभी इधर घुस जाएगा। तो उस कंडीशन में जब वो epiglottis मान लीजिए कि एयर के रास्ते की तरफ घूम जाए तब तो नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यही epiglottis अगर कि फूड की तरफ घूम जाए तब तो भोजन इधर आने लगेगा एयर के तरफ, यानी Lungs की तरफ। अब Lungs देखेगा अरे भोजन इधर आ रहा है, तब Lungs का यही जो डायफ्राम है, ये डायफ्राम जोर से धक्का मारेगा और भोजन की टुकड़ा जो है ऊपर निकलने लगेगा, तब करके हिचकी आ जाती है। लेकिन प्रोसेस सेम ही होता है। अगर खाना बहुत तेज़ी में आ गया, ये अगर इसमें आ करके इस नली में आ गया इधर, तब और भी तेज़ से मारेगा, एकदम पूरा पूरा मतलब पूरा दम लगा के, एकदम डायफ्राम के पास जितना कैपेसिटी होता है उतना दम लगा के ऊपर उसको ऊपर ठेल देगा काफ़ी तेज़ी से। तो वहीं काफ़ी तेज़ी से जब ठेलेगा तब हम लोग नाक से मुंह से ऐसे मतलब करके फेंक दी फेंक दिया जाता है, तो उसको हम लोग सरकना बोलते हैं। तब बताइए अब कैसे इसमें कोई हमको याद कर रहा होता है? नहीं, हम किसी को याद कर रहे होते हैं, चूँकि माइंड हमारा बिजी था, समझ गए। तो यही epiglottis का सिम्टम्स है। ओवरऑल हम लोग सब समझ गए हैं Respiratory system में। इसको अच्छा से देखिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नए क्लास में। धन्यवाद।